नमस्कार मैं रविश कुमार आपका अंदाजा सही है कि क्या कहने जा रहा हूं लेकिन गुजारिश है कि जो भी कह रहा हूं उसे धीरच के साथ सुनियेगा भारत की पत्रकारिता में स्वर्ण युग तो कभी था भी नहीं यकिन आज के दौर की तरह भस्म युग भी नहीं था भस्म युग से मेरा मतलब है जहां इस पेशे की हर अच्छी बात तेज गती से भस्म की जा रही हो यह दिन भी आना ही था इस देश में अलग-अलग नाम वाले अनीक चैनल हो गए हैं मगर सब हैं तो गोदी मीडिया ही उसका परिवेश उसका एको सिस्टम पत्रकारिता का और माहौल सब खत्म कर दिया गया है मगर पत्रकारिता करने और कराने का दावा भी सब कर रहे हैं खासकर वो भी कर रहे हैं जो उसी सत्ता का हिस्सा माने जाते हैं उसी के रूप में देखे जाते हैं जिसकी ताकत से हर दिन पत्रकारिता इस देश में कुछली जा रही है जब वो कहे कि वो उच्छिस्तरिय पत्रकारिता करना चाहता है तब ऐसा दावा करने वालों को जरा संदे की निगासे देखिए गोधी मीडिया और सरकार भी पत्रकारिता का अपना मतलब आपके उपर थोपना चाहती है अगर इसका मतलब किसी भी रूप में वही है तब आप एक बार फिर से जहांसे में आने वाले हैं इस वक्त अपने संस्थान को लेकर कुछ खास नहीं कहना चाहता क्योंकि भावुकता में आप टटस्त नहीं होते अबजेक्टिव नहीं हो सकते हैं NDTV में 26-27 साल गुजा रहे हैं इतनी लंबी यात्रा के अपने उतार चढ़ाओ भी हैं अनेक साथी वरिष्ट कनिष्ट सब शामिल हैं कितने लोगों ने साथ दिया है इन अनुभवों के बारे में कभी भी वस्तुनिष्ट तरीके से नहीं बोला जा सकता और आज के दिन तो बिल्कुल नहीं क्योंकि कई बार तथ्थें के साथ भावनाएं मिल जाती हैं और भावनाओं के तुफान में बहुत सारे तथ्थे छोड जाते हैं बहतर है कि इसे संशिप्त ही रहने दिया जाए जो अधर्निया शक्स हैं उन्हें मैं याद करी रहा हूँ काफी सारी शांदार यादे हैं अब दोस्तों के बीच सुनने सुनाने के काम आएंगी आज के दिन किसी एक व्यक्ति का नाम लेना मुश्किल हो रहा है तब जब आपके पेशिवर जीवन में अनेक लोगों का हाथ हो कैसे एक का नाम ले सकते हैं मैं जानता हूँ कि पुर्व सहियोगी, मौजुदा सहियोगी सब मुझ में अपना हिस्सा देखते हैं और वो सही भी है मुझे सभी से कुछ ना कुछ मिला है मैं सब का ही आभारी हूँ इसलिए एक का जिक्र कर बाकी को छोड़ कर आप नयाय नहीं कर सकते खासकर ऐसे दिन वैसे भी इस वक्त तो हर चेहरा ही अच्छा नजर आ रहा है क्योंकि सब ने मेरे अनुभवों को, मेरे जीवन को संब्रिद किया है बेटी विदा होती है तो वो दूर तक तीछे मुड़कर माइके को देखती रहती है मैं इसी इस्तिती में हूँ अभी मुड़कर देख लेने दीजिये फिर कभी विस्तार से N.D.TV की बात करूंगा लोगों के बारे में और N.D.TV के बारे में डॉक्टर राधिका राधिका रॉई के बारे में भी हूँ मैं कई लोगों की प्रतिक्रियाएं पढ़ रहा था बहुत सी बातें तो मुझे आज ही पता चली हैरानी हुई कि हर किसी के पास NDTV का एक अलगी किस्सा है वाकई उन 27 वर्षों के बारे में ठहर कर और संभल कर बात करने की जरूरत है NDTV ने एक चीज सिखाई कि टीवी में और टीवी का एक ही मतलब होता है टीम एंकरों के स्टार बनाये जाने के बाद यदारना तूट गई मगर आज भी टीवी के बुनियाद में यही है कि जितनी अच्छी टीम होगी उतना च्छा काम होगा अभी इस बात को यही रहने देता हूँ कभी किसी और वक्त के लिए तब जब आप भावुक ना हूँ तब जब मैं भावुक ना हूँ कि NDTV छूट रहा है अगस्त 1996 में NDTV से अवचारिक रूप से जुड़ा था अगस्त 1996 में ट्रांसलेटर के रूप में अनुवादर के रूप में लेकिन उसके पहले कई महिनों तक मैं यहां चिठियां छाटता रहा बोरे में चिठियां आती थी और मेरे पास रख दी जाती थी तब दर्शक पोस्ट बॉक्स में चिठियां भेजा करते थे देश भर से दर्शक अपने हाथों से अलग-अलग कारिक्रमों के एंकरों को लिखा करते थे इन्हें पढ़ते वे मैंने टीवी के कारिक्रमों के आस पास दर्शकों को बनता देख रहा था मेरा काम था उनकी बारीक नजर से लिखी गई चिठियों पर रिपोर्ट बनाना और एंकरों या कारिक्रम के प्रोडियूसर को सौप देना दिहारी का काम था उसी के हिसाब से मज़दूरी मिलती थी पैसे मिलते थे मेरी जिंदगी में ये काम आज भी जारी है आज भी आप मुझे सैकडों की संख्या में मेसेज लिखते हैं हाथ से लिखी चिठियां भी आती हैं बहुत अच्छी लिखावट में मैं जारातर मेसेज पढ़ता भी हूँ और सभी के नहीं तो बहुतों के जवाब देने की कोशिश करता हूँ कई बार तो अपनी निराशा भी आप से साजा कर देता हूँ मैं आपके बीच आकर अपने मन का भाव नहीं छिपाता क्योंकि मैं आपके बीच बताने के लिए आता हूँ अगर खुद को ही छिपाने लगा तो वो पूरा बताना नहीं होता है मुझे तो लगता है कि कई हजार दर्शकों के पास मेरे लिखे हुए जवाब होंगे उंगलियों में दर्द रहने के कारण इन दिनों जवाब देना कम कर दिया है तो एक तरह से जिन चिठ्ठियों से NGTV में मेरी शुरुवात होती है उनका आना जाना आज भी जारी है आज तक जारी था वो काम आगे भी जारी रहेगा लेकिन इतने सारे सुझावों जवाबों अपिक्षाओं शिकायतों और डाट के बीच सोना जागना और जीना मुझे आपके हवाले करता चला गया मैं खुद के पास तो रहा ही नहीं आपके बीच गया तो घरी नहीं लोटा शायद अब कुछ वक्त मिलेगा खुद के साथ रहने का आज की शाम एक ऐसी शाम है जहां चिडिया को उसका गोसला नजर नहीं आ रहा क्योंकि कोई और उसका गोसला ले गया है मगर उसके सामने ठक जाने तक एक खुला आसमान जरूर नजर आ रहा है तो खैर उसके बाद अनुवादक बना और कई पत्रकारों की रिपोर्ट का अंग्रीजी से हिंदी में अनुवाद करता रहा इसके बाद मैं रिपोर्टर बन गया और फिर मेरी दैनिक रिपोर्ट की अलव यात्रा शुरू होती है रविश की रिपोर्ट से काफी कुछ सीखने को मिला तो इस तरह से ये एंडी टीवी में ही संभव हुआ कि एक चिथी चांटने वाला इसके एक चैनल का ग्रूप एडिटर इसका अंदाजा मुझे पहले भी था लेकिन जिस दिन आता है उस दिन अच्छा तो नहीं लगता है लेकिन मैं आपसे यह भी कहना चाहता हूँ कि जब भी मेरे बारे में मुल्ले आंकन करें इस बात की सहानुभुती मुझसे ना रखें कि मैं चिठी चाटता था मैं उनकी तरह नहीं हूँ कि आचानक चाय बेचने की बात करने लग गया उतर रहा हूँ जहाज से बात कर रहा हूँ चाय बेचने की सहानुभुती के लिए या फिर अपने संघर्ष को महान बताने के लिए मैं ऐसा नहीं करना चाहता इस देश में हर किसी का संघर्षी पहार चढ़ने के जैसा है आप एम्स के बाहर मरीज जो खड़े हैं उनके परिजन जो खड़े हैं उनसे मिल लीजे आपको पता चल जाएगा कि उनकी चुनोतियां कितनी बड़ी हैं और आपका दुख कितना कम है छोटा है लेकिन आज के दिन मैं आप सभी के बीच दर्षकों की बात करना चाहता हूँ इस दौर में कुर्सी पर बैठे किरदारों को तूटते हुए देखा सबने देखा संस्थाओं को भस्म होते देखा आपने देखा नफरती तूफान में लोगों को भटकते देखा मगर मैंने इसी दौर में एक नई संस्था भी बनते देखी है वो संस्था है जनता की संस्था दर्षकों की संस्था दर्षक ही अपने आप में इंस्टिटूशन बन जाते है आप दर्शकों की संख्या भले कम है मगर आप दर्शकों ने मिलकर जरजर किये जा रहे इस लोग तंत्र में जनता नाम की संस्था का पौधा सूखने से बचा लिया ND TV में मुझे जब भी अवसर मिला मैंने जान लगा दी मैंने कभी उन अवसरों को अपने लिए नहीं नहीं देखा बलकि यही सोचा कि यह अवसर मुझे आप दर्शकों के लिए मिला है इसलिए उन सभी अवसरों को आप दर्शकों की कहानियों से भरता चला गया और मैं आप दर्शकों का होता चला गया आपका दावा मुझे पर बहुत बड़ा है मैं जानता हूँ आप मुझे पर बहुत दावा रखते हैं मेरे आज पास आप दर्शकों की वज़े से एक न्यूज रूम बन गया था पब्लिक न्यूज रूम जो दफ्तर के भीतर ने आपके घरों में था, आपके दिमाग में था दुनिया भर में फैले कितने दर्शकों ने आगे आकर मेरी मदद की है आपने कभी मुझे से पैसे भी नहीं माँगे कभी ऐसान तक नहीं जताया विदेशों में मेरे लिए वीडियो रिकॉर्ड किया research किया मेरा हर कारेक्रम किसी न किसी दर्शक के सहयोग का उधारन है आप दर्शकों ने मेरी जानकारियों को दुरुस्त किया है कलती की है तो डाटा भी है और काफी कुछ उसमें जोड़ भी दिया है कई सारे expert कई सारे च्छात कई सारे प्रवासी भारतिय, स्थानिय भारतिय, दर्शक बनने के साथ साथ, मेरा साथ दे रहे थे, और पत्रकार भी बन रहे थे, और इस पेशे के एक छोटे से द्वीप को बचा रहे थे, इस प्रक्रिया को बिखरते देखना, दर्शकों के बनने की प्रक्रिया को बिखरत देखना और फिर से बनते देखना बहुत सुखद अनुभव रहा आप दर्शकों में से कईयों ने मेरे लिए अलग-अलग भाशाओं से अनुवात तक कर दिया संसाधनों की हमेशा मेरे पास कमी रही मगर आप सभी ने मिलकर पूरी कर दी सिर्फ इसलिए कि प्राइम टाइम दर्शक ही मेरे नियमित संपादक हैं निरंतर संपादक हैं आप दर्शक मेरे मैं एकसर कहता हूँ कि एक पेड़ में कई बारिशों का पानी होता है आपके जैसे दर्शकों के होने में ही किसी रविश कुमार का होना है आप हर मौसम में बरसात बनकर आ जाते हैं सुखते प यूट्यूब पर, ट्वीटर पर, कितने ही पत्रकार खड़े हो गए, आप उन सभी के पीछे खड़े हैं, आज कई वेब साइट हैं, जिन्हें आप सब्सक्रिप्शन के बहाने आर्थिक मदद देते हैं, जब लोग तंत्र में एक भी संस्था नजर नहीं आ रही थी, अदा दर्शकों के बीच बची हुई है, जिनकी मदद से आज पत्रकार सवाल पूछ रहे हैं, यही आपका इस वक्त में सबसे बड़ा योगदान है, हो सकता है कि कोई जनता की आवास को पूरी तरह कुचल दे, उसकी आवास पर धार्मिक नफरतों की आधी, धूल को भर दे, ढ चाहत कभी खत्म नहीं होगी, क्योंकि आप जैसे दर्शक अपनी जवाब देही को, जिम्मेदारियों को बहुत खूब समझते हैं, इस मुश्किल वक्त में आपने एक पत्रकार पर भरुसा किया, उसे कितना प्यार दिया, कई वजर्ग माओं ने मेरे बाल सहला दिये, गा अच्छा तान दिया, और चाता खोल दिया, किसी ने जेब में कलम रखती, महंगी कलम, आज के दिन मैं एंडी टीवी से जादा आप दर्शकों को याद करना चाहता हूँ, आप के बिना मैं कुछ नहीं कर पाता, मुझे आप दर्शकों पर नाज है, कई बार लगता है कि मै संस्था का कम, आप दर्शकों का प्रतिनिदी जादा हूँ, मुझे काम करने की आजादी मिली संस्था में, निर्बाद आजादी, और उस आजादी को मैंने हमेशा संभाल कर रखा, क्योंकि आप की तेज नजर मुझ पर थी, खुद को काफी संभाला कि कुछ गलती ना आ कुछ मुझ से चूक ना हो, और मुझ में अहंकार ना आ जाए, और बदले में आजादी चली जाए, मेरे आगे दुनिया बदलती रही, मगर टेस्ट मैच के खिलाडी की तरफ पिछ पर टिका रहा, पर अब किसी ने मैच ही खत्म कर दिया है, उसे टी ट्वेंटी में बदल चाहते हूं, तो इसका मतलब है कि डॉलर अपनी जेव में रखकर आपकी जेव में चवन्नी डालना चाहते हैं, पत्रकार एक खबर लिख दे तो जगत सेट मुकदमा कर देते हैं, और फिर सथसंग में आकर प्रवच्चन भी देते हैं कि वे पत्रकारिता का भला चाहते है आप दर्शक इतना तो अपना भला समझते होंगे इसलिए आज मैं अपने संस्थान से ज़ादा आप दर्शकों को याद करना चाहता हूँ मुझे हमेशा लगता था कि हिंदी का पत्रकार चट क्यों नहीं छुपाता है ऐसा क्यों है हिंदी पत्रकारिता के कई श्रेष्ट संपाद को पत्रकारों के कारियों पर निगाह रहती थी उनकी गहराई हैरान करती थी फिर भी लगता था कि उनकी बाद जमाने तक ठीक से नहीं पहुंची पेशे के भीतर उन्हें उनकी जगह नहीं दी गई पत्रकारिता का मतलब अंग्रेजी का पत्रकार होना हो गया इसके कुछ ठोस कारण भी हैं उनमें विस्तार से जाने का समय नहीं है लेकिन तब भी हिंदी के जुझारू पत्रकार आस्मान क्यों नहीं छो सकते हैं ये बात कचोटती रही इन सब बातों ने मेरे बहवार में काफी बदलाव कर दिये भाशा को सयमित किया मर्यादित किया ताकि हिंदी का प्रभाव कम न हो बहुत सजगता से अपना काम इस तरह से किया कि लोगों को देश के किसी भी हिस्से की लोगों को मेरी हिंदी से प्यार हो जाए मेरी मातरी भाषा हिंदी नहीं है भोजपूरी है भोजपूरी गाओं है मेरे लिए हिंदी मेरे लिए भाषा का वो शहर है पहला शहर जहां मैं गाओं से शहर आया था लेकिन मुझे भारत के हर राजी के दर्शकों से प्यार मिला है हिंदी-प्रदेशों की कुन्ठित राजनीती ने हिंदी को हत्यार बना दिया इस से हुआ कुछ नहीं हिंदी को लेकर कुन्ठाएे ही बढ़ती चली गए किसी का भला नहीं हुआ मैं उन सभी गैर हिंदी-भाशी पत्रकारों समाजी कारे करता हूं विद्वानों का शुक्रिया आदा करना चाहता हूं जिन्होंने मेरी हिंदी को संब्रिद किया जिन्होंने मेरे लिखे हुए का अपनी भाशा में अनुवाद किया और अपनी भाशा में लिखी हुई जानकारियों का मेरे लिए अनुवाद कर दिया मुफ्त हैं कई बार लगता था कि अलग अलग डिब्बे जोड़ते जा रहे हैं और रेल बनती जा रही है उर्दू, मलयालम, तमिल, कनडा, पंजाबी, गुजराती, मारवारी, बंगाली, माराथी भाशा के पत्रकारों ने कितना कुछ जोड़ा है यह बात कहीं हिं बनाम, अंग्रेजी की तरफ ना मुड़ जाए, इसलिए कहना जरूरी है कि अंग्रेजी भाशा में लिखने वाले विद्वानों और पत्रकारों ने मेरी खुल कर मदद की है, मेरे साथ बराबरी का बहवार किया, जो नहीं कर सके, ऐसे हैं, उनका क्या हिसाब करना, उनका क कानवाद तक कर दिया, जादा लोगों तक पहुँचा दिया, मेरे जीवन में इतिहास के मेरे शिक्षकों का बहुत यूगदान है, मेरे शिक्षक मีरी जान है, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे जरीए, मेरे पीछे ख Nous आंगिनत लोगों के बारे में जाने, उने भी देखें, और दोस्तों को कौन भूल सकता है बहुत अच्य अच्य दोस्त मिले कम मिले लिकिन मिले आप जनता के बीच जाने के तमाम अफ़सर मेरे लिए बहुत खास हैं तमाम आंदूलनों को कवर करने गया आपके बीच जाते ही जो चीज़ खास नजर आती थी वो है एक पत्रकार के प्रतिय आपका विश्वास आपकी समझ आप लोगों से मैं घिर जाता था आपके भीतर कितना कुछ बहने लग जाता था जिसे एक राज्य को सुनना चाहिए जिसे सुनाने के लिए पत्रकार से अच्छा कोई जरिया नहीं मुझे आपके बीच आकर हमेशा लगा कि आप सरकार को कैसे देखते हैं और मैं उस नजर से सरकार को देखने लगा इसी का भरोसा है कि आपकी सक्रियता में ही भारत का लोक तंत्र धड़कता है शाहिन बाग और किसान आंदोलन के जिद में मुझे सूरज की रोशने दिखाई देती है आपको जनता बनते हुए देखा है मेरा विश्वास गहरा होता चला है कि तंत्र भले खत्म हो जाए लेकिन जनता के बीच जन बचा हुआ है एक दिन यही जन आज से बहतर तंत्र बना लेगा आज कुछ लोगों को यकीन है हो गया है कि सारा तंत्र उनके कबजे में है अब जन का कोई मोल नहीं मीडिया को खत्म कर विपक्ष और जनता को खत्म किया जा चुका है ऐसा सही भी है मगर यही शास्वत नहीं है एक ना एक दिन जब लोग अपनी नफरतों से जरजर हो जाएंगे उनकी नफरते उनके शरीर से दरकने लग जाएंगे तब उन्हें किसी नई जमीन की तलाश होगी किसी पत्रकार की याद आएगी नफरत की खुलामी से बाहर आने का रास्ता आप ही बनाएंगे आपको ही बनाना है इंडी टीवी में मैंने लिखना बोलना सीखा दिखना सीखा अच्छे कपड़े पहनना सीखा टाई पहनने सीखी पसके बल डांस नहीं हाया क्यंकि काम से वक्त ही नहीं मिला आप सीख लीजिएगा आज के दिन मैं अपनी महिला सहیयोगियों को खास तर से याद करना चाहता हूँ काम के प्रती, इमानदारी टिक कर काम करना और पेशे की नैतिकता की समझ मुझे अपनी महिला सहीयोगियों से मिली है और मैंने उनसे चुरावी ली है उनसे मेरी सामाजिक और नैतिक समझ बहुत बहतर हुई मेरी इस यात्रा में बहुत सी समझदार औरतें और लड़कियों के अनुभाव शामिल है मेरी जीवन साथी का भी, मेरी बेटियों का भी, मेरे साथ ससूर ने बहुत साथ दिया ताकि मैं बाहर जाकर रिपोर्ट कर सको मेरी मा, मेरी भावी, मेरे परिवार के सदस्यों ले भी ठठेरे की तरह सब ने पीट पीट कर पीतल से बर्तन बना दिया ये मैं इसलिए भी रिखांकित कर रहा हूँ कि पत्रकारिता के पेशे में मर्द ही नहीं, मर्दवादियों का कब्जा है उनकी आक्रमक्ता के बीच कई बार दम घुटता था इतनी आक्रमक्ता के बीच आप रचनात्मक होई नहीं सकते, सम्रिदन शिल्ता आही नहीं सकते इस पेशे में तमाम महिला सहयोगियों ने मुझे मर्दों की आक्रमक्ता से बचा लिया अगर आप इस पेशे में आ रहे हैं, विद्यार्थी हैं तो हमेशा अपनी महिला सहियोगियों के साथ सलीके से पेश आए उनकी काबलियत को स्विकार कीजिए तारीफ कीजिए प्राइम टाइम के वक्त अक्सर कहा करता था मुझे काम करने दू नौ तो नौ बजे ही बचते हैं सुबह उठते ही मेरे दिमाग में रात के नौ बजने लग जाते थे मैं टाइप करने लग जाता था रोज पाँच हजार, छे हजार, साथ हजार शब्दों की टाइप ही अब शायद नौ ना बजे प्राइम टाइम ना हो मुझे पता नहीं था पता नहीं है कि अब नौ बजे क्या करूंगा मुझे टीवी से बहुत प्यार है इस माध्यम से दिल लग गया था शायद इसी वज़े से दिल टूट रहा है वो लाल माइक याद आता रहेगा अब वो लाल माइक नहीं होगा मैं जानता हूँ कि आप दर्शकों की आदतों में मैं शामिल हो गया हूँ आप काफी तकलीफ में थे कि मेरा क्या होगा मैं क्या करूंगा मैं प्राइम टाइम क्यों नहीं कर रहा हूँ मुझे लगा कि चुप चाप किनारे हो जाना चाहिए धीरे धीरे मेरे नहीं होने की आदत आपको डाल देनी चाहिए इसलिए कई दिनों से प्राइम टाइम नहीं कर रहा था ताकि आप मुझे कुछ भूल सकें मगर आप आप हैं मानते ही नहीं हर रात नौ बजे के बाद मेसेज करने लग जाते हैं कहां हो बिमार तुन नहीं हो सब ठीक तो है एंडी टीवी में क्या चल रहा है आप अच्छे हैं तो भारत का मीडिया स्पेस बदल चुका है उन हजारों युवाओं की सोचिये जो पढ़ाई पत्रकारिता की कर रहे हैं लाखों रुपे लगा रहे हैं मगर उन्हें काम दलाली का करना पड़ेगा क्योंकि इसके लिए अब कोई सांस्थानिक जगर नहीं बची है इसी के बीच जो आने वाले पत्रकार हैं जो इस वक्त पत्रकार हैं सभी को जूझना है कोई घुट रहा है तो कोई इस पेशे को छोड़ रहा है कई लोग कहते हैं कि नौकरी की मजबूरी के अलावा पत्रकार बनने की कोई दूसरी शर्थ नज़र नहीं आती कोई उसा नहीं है यहां तो जस्टिस तक कह रहे हैं कि जमानत देने पर जजों को टार्गेट किये जाने का डर लगता है जब जज को ही डर लगता है तब फिर इस दौर में यह बोलना भी गुना है कि मुझे डर नहीं लगता है एक डरा हुआ पत्रकार मरा हुआ नागरिक पैदा करता है इसलिए बोला कीजिए कि हमें डर नहीं लगता है आप उस देश के नागरिक हैं जिसने नंगे पाउं ब्रिटिश सामराजी को घुटने पर जुका दिया कोई कारण नहीं कि मैं आप पर भरोसा ना करूं कि एक दिन आप गोदी मीडिया की इस गुलामी से बाहर आएंगे आएंगे आप, आप हमेशा इस गुलामी में नहीं रह सकते इसके गुलामी से आपको लड़ना ही पड़ेगा यह सबकी लड़ाई है, इस लड़ाई के बिना आप दुनिया में सर उठाकर नहीं चल सकते आपकी यही पहचान होगी कि आजाद देश के गोदी मीडिया के गुलाम है इसके खत्रे की गंभीरता को समझजिए कानून की यार में अब अधिकार कुछले जा रहे हैं अब विव्यक्तियों को रौदा जा रहा है ताकि सारे अवैद काम वैद नजर आए इस समय मेरे रास्ते निश्चित नहीं हैं निश्चित हैं तो सिर्फ होसला है उसका भी क्या वरुसा कभी आस्मान में होता है कभी पाताल में एक यूट्यूब चैनल बनाया है रविश कुमार ओफिशिल और फेस्बुक पेज भी है रविश का पेज इसे सब्सक्राइब कीजिएगा अब मैं यूट्यूब पर ही नजर आऊंगा NDTV डिया पर नहीं किसी संस्था के साथ मरियादाएं बहुत अलग होती है फ्रिलांस और आजाद जीवन की अलग लेकिन इस बार परिवार के साथ थोड़ा वक्त बिताना चाहता हूं जीना चाहता हूं मैंने इस तीफा दे दिया है नमस्कार मैं रविश कुमार अब आपको उस चैनल पर सुनाई नहीं देगा नमस्कार मैं रविश कुमार